दोस्तों, साढ़े साती शनि की ऐसी अग्नि परीक्षा है, इसमें हौसले बुलंद बनाए रखोगे तो कुछ कर गुजरोगे, इतिहास रच दोगे, वरना टूट कर बिखर जाओगे। फैसला आपके हाथ में है। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Kumbh राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, जब भी आप नव वर्ष में प्रवेश करते हैं, ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्यदेव आपकी राशि के लाभ पर संचार कर रहे होते हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन अब नव वर्ष 2024 की शुरुआत में बहुत बड़ी बात है, बड़ी बात नहीं बल्कि चमत्कार है। नव वर्ष में प्रवेश करते समय सूर्य के साथ युति योग में अति मित्र ग्रह मेहनती और पराक्रमी मंगल भी लाभ पर संचार करेगा तथा दोनों पर गुरुदेव की दृष्टि पड़ेगी, जो सोने पर सुहागे जैसा कार्य करेगी। इससे संकेत मिल रहे हैं कि 2024 में आप अपनी बौद्धिक योग्यता, ज्ञान, सूझबूझ, मेहनत, साहस, पराक्रम और प्रयासों से इतिहास रच सकते हैं। साहस, पराक्रम और मेहनत में कोई कमी नहीं करेंगे। प्रयासों का पूरा फल लाभ, सफलता और उन्नति के रूप में मिलने वाला है। नव वर्ष की शुरुआत अच्छी तो पूरा वर्ष अच्छा बना रहेगा। यश, पद, प्रतिष्ठा के योग बनेंगे, इसलिए निश्चिंत रहें, चिंता का कोई विषय नहीं है। आगाज अच्छा तो अंजाम भी अच्छा ही होगा। वीडियो में विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। दोस्तों, बहुत ऐसे उदाहरण है जब साढ़े साती के दौरान लोगों ने सफलता और उन्नति की बुलंदियों को पार किया है। उनके जीवन के सभी महत्वपूर्ण कार्य साढ़े साती के दौरान ही पूर्ण हुए हैं। यह समय डरने का नहीं बल्कि विपरीत परिस्थितियों से लड़कर आगे बढ़ने और नए मुकाम हासिल करने का होता है। पूरे वर्ष शनि, राहु और केतु की यथास्थिति बनी रहेगी, उनकी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं है। देवताओं के गुरु बृहस्पति 1 मई को राशि परिवर्तन करेंगे। 1 मई तक गुरु पराक्रम भाव पर संचार करेंगे। इसके अलावा छोटी अवधि तक एक ही राशि पर संचार करने वाले ग्रहों सूर्य, मंगल, शुक्र और बुध का राशि परिवर्तन देखने को मिलता रहेगा। वर्ष की शुरुआत में शुक्र और बुध का कर्म भाव पर संचार तो सूर्य और मंगल का लाभ भाव पर संचार हर प्रकार से उत्तम है। खासकर करियर और आर्थिक दृष्टिकोण से अति उत्तम और लाभप्रद बना हुआ है। आपकी राशि के कर्म भाव के स्वामी मंगल 14 फरवरी तक लाभ भाव पर संचार करेंगे, जो कि हर प्रकार से लाभप्रद रहेगा। हर कार्य में सफलता मिलेगी।
कार्य क्षेत्र में आपको अपनी मेहनत, पराक्रम और प्रयासों का पूरा फल लाभ के रूप में मिलेगा। आप भी मेहनत में कोई कमी नहीं करेंगे, मेहनत के कार्यों से पीछे नहीं हटेंगे। मंगल आपका मंगल करेगा, इसलिए मंगल के नाम पर एक लाइक तो बनता है। भूमि भवन से संबंधित कोई क्रय विक्रय करना है तो जनवरी और फरवरी माह पूर्ण रूप से आपको सहयोग कर रहे हैं। भूमिपुत्र मंगल का लाभ पर संचार प्रॉपर्टी रिलेटेड कार्य करने वाले दोस्तों के लिए भी काफी लाभप्रद साबित होगा। मंगल की यह स्थिति आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल प्रदान करेगी। आपका आर्थिक ग्राफ बेहतर प्रदर्शन करेगा। नव वर्ष के शुरुआती एक दो माह शुक्र और बुध भी कर्म भाव के साथ साथ लाभ भाव पर संचार करेंगे। दोनों का संचार भी Kumbh वालों के लिए विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। सुखों में वृद्धि करेगा, भौतिक सुखों का विस्तार होगा, स्त्री संबंधित सुखों में वृद्धि होगी। वह व्यापारी दोस्त जो स्त्रियों से संबंधित वस्तुओं का कार्य व्यापार करते हैं, उनकी आय में भी विशेष रूप से वृद्धि देखने को मिलेगी। मित्रों के माध्यम से लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं। नए मित्र बनेंगे, पुराने मित्र भी सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। पिछले समय से चले आ रहे मतभेद दूर होंगे। प्रेमियों के प्रेम संबंध नई ऊंचाइयों को पार करेंगे। प्रेमियों में परस्पर पिछले समय से चले आ रहे मन मुटाव भी दूर हो जाएंगे। मित्रों के सहयोग से प्रेम संबंधों में सकारात्मक मोड़ आएगा। नव वर्ष में सिंगल दोस्त नए प्रेम प्रसंगों की शुरुआत करने का विचार बना रहे हैं तो जनवरी और फरवरी माह प्रेम की अभिव्यक्ति के लिए उत्तम बना हुआ है। सकारात्मक परिणाम की उपेक्षा कर सकते हैं। पराक्रम भाव पर गुरुदेव का संचार आपकी कम्युनिकेशन स्किल में निखार पैदा करेगा। सामने वाले पर आपकी बातों का बहुत प्रभाव पड़ेगा। Kumbh राशि वाले वह दोस्त जो सोशल मीडिया से जुड़े हैं, ऑनलाइन संबंधित रोजगार करते हैं, उनके लिए भी जनवरी और फरवरी माह उत्तम बना रहेगा। चौदह फरवरी से लेकर मार्च माह तक फालतू के खर्चों पर लगाम लगाने की आवश्यकता रहेगी। अनावश्यक खर्चे देखने को मिल सकते हैं। इस समय आपका झुकाव भी भोग विलासतापूर्ण कार्यों और विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण देखने को मिलेगा। घूमने फिरने, मौज मस्ती करने और शौक पूर्ति के कार्यों पर खुलकर खर्चा करेंगे। खासकर अपनी भावना और विचारों पर नियंत्रण रखें। तेरह अप्रैल से लेकर चौदह मई तक ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्यदेव का आपकी राशि के पराक्रम भाव और अपनी उच्च राशि पर संचार समाज में आपके प्रभाव और अधिकार क्षेत्र का विस्तार कर सकता है। इस समय सूर्य की प्रसन्नता, यश, पद, प्रतिष्ठा के प्रबल योग बनाएगी। आपके साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास में भी पहले से अधिक मजबूती देखने को मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी तथा जीवन साथी भी कंधे से कंधा मिलाकर अपना सहयोग और मार्गदर्शन देगा। विद्यार्थियों के लिए भी यह समय महत्वपूर्ण रहेगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता मिलेगी। तेरह अप्रैल से लेकर एक मई तक सूर्य के साथ गुरु का युति योग सूर्य की शुभता को चार चांद लगाएगा। आपके रोब और रुतबे में वृद्धि होगी। प्रभावशाली और महत्वपूर्ण लोगों के साथ मेलजोल और मित्रता बढ़ेगी। एक मई को वह दिन आ जाएगा जब गुरुदेव भी राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएंगे तथा चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएंगे। एक राशि पर तेरह महीने संचार करने वाले गुरुदेव का राशि परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण है। आपकी राशि के लिए गुरु भी महत्वपूर्ण ग्रह है, क्योंकि आपकी राशि के लिए गुरुदेव धन और लाभ आपके स्वामी है। इसलिए गुरु का चतुर्थ भाव पर संचार भाग्य, धन, सुख, शांति और समृद्धि प्रदान करेगा। भूमि, भवन, वाहन, माता और पैतृक संपत्ति के माध्यम से धन में वृद्धि के योग बनेंगे। जनता के मन में आपके प्रति स्नेह और मधुरता का भाव पैदा होगा। व्यापारी दोस्तों को इसका विशेष रूप से लाभ मिलेगा। कार्य व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। चतुर्थ भाव से गुरुदेव की अष्टम भाव, दसम भाव और बारहवें भाव पर दृष्टि पड़ेगी। अष्टम भाव पर दृष्टि अकस्मात से धन लाभ के योग बनाएगी। यह धन लाभ पैतृक संपत्ति संबंधी ससुराल पक्ष के माध्यम से पुराने किए किसी निवेश से, इंश्योरेंस के रूप में या अन्य किसी भी रूप में हो सकता है। दसम भाव पर दृष्टि करियर में सफलता और उन्नति के योग बनाएगी। आप अपनी बौद्धिक क्षमता, ज्ञान, सूझबूझ और कार्यकुशलता से कार्य क्षेत्र के रास्ते पेश आ रही परेशानियों को सरलता से दूर कर लेंगे। रोजगार की तलाश कर रहे दोस्तों को भी रोजगार के अनुकूल अवसर मिलेंगे। आय और लाभ की स्थिति मजबूत बनेगी। एक मई से पहले कर्म भाव पर केवल शनि और राहु की कुदृष्टि पड़ रही थी, जो कार्य क्षेत्र में पंगे पैदा करने का कार्य कर रही थी। अपने कार्यों के प्रति ही अस्थिरता और असंतुष्टि जैसे भाव पैदा कर रही थी। अब गुरु की दृष्टि के परिणाम स्वरूप राहु और शनि की कुदृष्टि के अशुभ फलों में कमी आएगी। अपने कार्यों के प्रति बने अस्थिरता और असंतुष्टि जैसे भावों से छुटकारा मिलेगा। कार्यों के प्रति झुकाव बढ़ेगा। नौकरी पेशा दोस्तों के वरिष्ठ अधिकारियों या उच्च अधिकारी वर्ग के साथ चले आ रहे वाद विवाद दूर हो जाएंगे। करियर में स्थिरता आएगी। बारहवें भाव पर दृष्टि से लंबे समय से जरूरी कार्यों को पूर्ण करने के लिए धन की कमी महसूस हो रही थी तो अब गुरुदेव उस कमी को दूर कर जरूरी खर्चे करवाएंगे। धन के आवागमन में वृद्धि से धन से संबंधित रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे। घर की रेनोवेशन, मरम्मत या वाहन वगैरह पर भी खर्चा कर सकते हैं, नया वाहन ले सकते हैं। विदेश संबंधित अधूरे पड़े कार्यों में भी तेजी आएगी। राहु केतु और शनि की पूरे वर्ष यथास्थिति बनी रहेगी। आपकी राशि शनि की अपनी राशि के साथ साथ मूल त्रिकोण राशि भी है। Kumbh राशि पर शनि के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं, इसलिए शनि की मजबूत स्थिति से साढ़े साती के अशुभ फलों में काफी हद तक कमी आएगी। आपके विचारों में महत्वाकांक्षा भावना प्रबल होगी। बहुत कुछ पा लेने की तीव्र इच्छा जागृत होगी। राजनीति क्षेत्र से जुड़े Kumbh राशि वाले दोस्तों को शनि की इस स्थिति का विशेष रूप से लाभ मिलने वाला है। राजनीति क्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण पद प्राप्त हो सकता है। शनि की यह स्थिति शश नामक पंच महापुरुष राजयोग का निर्माण भी कर रही है, इसलिए शुभ परिणाम भी देखने को मिलेंगे। यदा कदा मानसिक अशांति जैसे भाव भी पैदा होंगे, क्योंकि शनि का चंद्र राशि पर संचार मन को कभी कभार विचलित करेगा, खासकर जब शनि वक्री अवस्था में संचार करेगा। इसलिए 30 जून से लेकर 15 नवंबर तक मानसिक रूप से मजबूत बने रहें, आत्मविश्वास में कोई कमी ना करें। इस अवधि में शनि वक्री अवस्था में संचार करेगा। वक्री अवस्था में शनि की वक्र दृष्टियां भी अधिक घातक बन जाती हैं, इसलिए इस समय दाम्पत्य जीवन और कार्य क्षेत्र पर भी समझदारी से काम लें। छोटी छोटी बातों को तूल ना दें, नहीं तो दाम्पत्य जीवन और कार्य क्षेत्र में वैचारिक मतभेद देखने को मिल सकते हैं। पूरे वर्ष की तुलना में सिर्फ वक्री काल के दौरान शनि आपके विरुद्ध कार्य कर सकता है, इसलिए इस समय शनि से संबंधित वस्तुओं का दान पुण्य भी करते रहें। बात करें राहु केतु की, तो राहु केतु का भी हाल ही में राशि परिवर्तन हुआ है। पूरे वर्ष राहु दूसरे भाव पर संचार करेगा तो केतु अष्टम भाव पर संचार करेगा। राहु केतु और अष्टम भाव अकस्मात से होने वाली घटनाओं से संबंधित है, तो दूसरा भाव धन से संबंधित है, इसलिए इनका आपसी संबंध अकस्मात से होने वाली घटनाओं को अंजाम दे सकता है, खासकर धन से संबंधित घटना को। इसलिए धन का लेन देन सावधानी पूर्वक करें। अचानक से बहुत बड़े धन लाभ या धन हानि के योग बनेंगे। कोई नया निवेश करने जा रहे हैं तो सोच विचार कर करें। जोश जोश में होश भी बनाए रखें। आंखें बंद कर किसी पर भी विश्वास ना करें। दूसरे भाव से वाणी का भी विचार किया जाता है।
मायावी, चालाक, चतुर, शरारती और षड्यंत्रकारी राहु का आपकी जुबान पर संचार झूठ बोलने जैसे भाव भी पैदा करेगा। आपके मन में क्या है और जुबान पर क्या, सामने वाले को समझ पाना मुश्किल होगा। कभी कभार वाणी के दुरुपयोग से कुटुंबी जनों और मित्रों की नाराजगी भी सहन करनी पड़ सकती है। इसलिए कुवचन और कटुवचन के प्रयोग से बचें, वाणी पर नियंत्रण रखें। राहु का धन भाव पर संचार विदेशी स्रोतों से भी धन लाभ के योग बनाएगा। इसलिए विदेश से जुड़े दोस्तों को राहु की स्थिति का विशेष रूप से लाभ मिलने वाला है। कुल मिलाकर नववर्ष 2024 की साढ़े साती आपका कल्याण करेगी। इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में कर्मफलदाता शनिदेव की जय जयकार करते जाएं। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।